Hello everyone, welcome back to my channel. और कल दिवाली है, इसलिए लास्ट मिनट के फाइव मिनट में आप किस तरह से अपने घर को डेकोरेट कर सकते हैं उसके कुछ आइडियाज़ लेके आई हूँ। तो प्लीज़ आप इसको देखिए और प्लीज़ सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को। तो बिना टाइम वेस्ट किए हम स्टार्ट करते हैं हमारा फर्स्ट DIY। हम इसमें ले रहे हैं आर्टिफिशियल माला, जो हर किसी लोकल मार्केट में हर किसी से अवेलेबल हो जाती है हमें। और हम इसमें कुछ इसको अच्छा और रिच बनाने के लिए मैं इसी बीस या ट्वेंटी थर्टी रुपीज़ की जो इस तरह की एक घंटी मिलती है मार्केट से, वो मैं ले आई एंड then attach it. इस तरह से मैं इसको यहाँ से इसको बांध दूंगी। लीजिए, हमारी बिल्कुल गार्लैंड तैयार हो चुकी है। तो now wow, really looking so beautiful, बहुत सुंदर लग रहा है। आपको नहीं लग रहा? मुझे तो बहुत सुंदर लग रहा है। विद इन टू मिनट्स हमने घर को डेकोरेशन हमने स्टार्ट कर दिया। टू मिनट्स में हमने घर को एक फेस्टिवल लुक देने का स्टार्ट कर दिया है। सो नाउ अब हम पढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट DIY की तरफ, वो है हमारा सेकंड DIY। उसके लिए हमको चाहिएगा एक जो बॉल, बच्चों का टॉय आता है इस तरह की गेम के साथ में, वो बॉल आती है। If everybody have balls and it's very good. इस बॉल को हम लेंगे और हम इसके टॉप के ऊपर छेद करेंगे गरम चाकू से। जिस तरह से मैंने छेद कर दिया है गरम चाकू से, इस तरह से आप देखिए एक बार अंदर से भी मैंने एक छेद कर दिया है। नाउ अब एक धागा लूँगी मैं और इस धागे से मैं इसके अंदर इसको इंसर्ट करूँगी। और हम यहाँ पे बहुत सारी नॉट लगाएंगे, at least five to six knot हम लगाएंगे ताकि इसमें से वो निकल के बाहर नहीं आए। लाइक दिस, मैंने इस तरह से नॉट लगा दी है। That is it. और बाकी धागा हम पीछे खींच लेंगे इस तरह से। नाउ हमने उसे पूरा बंद कर दिया है। नाउ हमारा बॉल अब तैयार। अब हम इस अपनी गार्लैंड से इसको अटैच करेंगे इस बॉल से। तो इसके जो नीचे वाले लोअर पार्ट के ऊपर हम इसको इसे बांध देंगे। नाउ अब हम इस बॉल के ऊपर हमारे रियल फ्लावर जो होते हैं, मेरीगोल्ड फ्लावर, उसको मैं चिपकाने वाली हूँ, वो भी with help of glue gun. Glue gun की हेल्प से हम इसको चिपकाने वाले हैं। सो, इसके लिए अब ग्लू गन की ज़रूरत पड़ेगी। इस तरह पूरे बॉल के ऊपर इस तरह से ग्लू गन से हम लोग अटैच करके हम इसको चिपका देंगे। थोड़ा ध्यान से करिएगा ये काम। इस तरह से हम इसकी पूरी बॉल के ऊपर हम फ्लावर से इसको कवर कर देंगे। Wow, that's wow, looking so beautiful, really it's looking so beautiful. आपको नहीं लगता? मतलब कि आपने सिर्फ पाँच मिनट में इतना अच्छा आपको गार्लैंड लग रहा है। नाउ मैं इसके नीचे कुछ लीव्स को अटैच।
वाव, आपको मुझे बताना है कि विथ लीव्स ज़्यादा अच्छा लग रहा है कि विदाउट लीव्स ज़्यादा अच्छा लग रहा है। मुझे लगता है विद लीव्स ज़्यादा अच्छा लग रहा है, बहुत ज़्यादा सुंदर टच दे रहा है, बिल्कुल फेस्टिवल टच दे रहा है। उस एरिया को कितना फेस्टिवल टच दे दिया है। Now we are moving our third DIY। जो थर्ड DIY हम करने वाले हैं वो चीज़ सबके पास होती है, सबके घर में होती है। जनरली ये फ्रूट बास्केट एवरीवेयर हाउस, सबके घर में फ्रूट बास्केट्स होती हैं इस तरह से, और हम लोग इसमें कुछ नहीं करते हैं, फिर फेंक देते हैं, कुछ यूज़ नहीं कर पाते। मैं इसमें हमारी आर्टिफिशियल फ्लावर की माला को इसमें अटैच करने वाली हूँ। हम कैसे अटैच करेंगे, हम कोई भी धागा ले लेंगे इस तरह से और धागे को इसके साथ इसको बांध देंगे। तो हम जगह जगह से इसको हम लोग इस तरह से बांधने वाले हैं। पर इतना ध्यान रखिएगा कि धागा थोड़ा ट्रांसपेरेंट हो या सेम ऑरेंज कलर का हो ताकि विजिबल ना हो। दैट इज़ इट. इस तरह से मैं जगह जगह से इसको बांधने वाली हूँ। हमने एक सर्कल पूरा कर लिया है। मतलब हम घर में पड़ी बेकार चीज़ों को बहुत अच्छे से यूज़ कर सकते हैं और वो भी लास्ट फाइव मिनट में हम लोग अपने Diwali decoration कर सकते हैं। नाउ हमारा फर्स्ट सर्कल पूरा हो चुका है। इस तरह से हम हमारे सारे गार्लैंड हैं पूरा इसको फिल करेंगे। बहुत ही खूबसूरती से हम फिल करने वाले हैं लाइक दिस। और बिल्कुल ये जब चीज़ बनेगी तो आपको इतना सुंदर लगेगा, ऐसा लगेगा हम किसी मूवी का सेट देख रहे हैं या किसी यू फील आपको बहुत वाव। आपको नहीं लग रहा किसी मूवी का सेट या किसी सीरियल का सेटअप नहीं लग रहा? मुझे तो वही फीलिंग आ रही है एज सच। मुझे लग रहा है किसी मूवी का सेटअप लग रहा है। एक आपकी पाँच मिनट की मेहनत से इज़ लुकिंग सो ब्यूटीफुल। आपके घर को बिल्कुल फेस्टिवल लुक दे रहा है और फाइव मिनट में आप इससे अच्छा आप क्या कर सकते हैं और आपके घर की चीज़ों को यूज़ कर रहे हैं और विदाउट आपको बाहर जाके फ्लावर्स खरीदने की भी ज़रूरत नहीं है। नाउ हम अब बढ़ते हैं हमारे फोर्थ DIY की तरफ। इसके लिए हमें चाहिए एक कार्डबोर्ड। इस कार्डबोर्ड के ऊपर हम लोग एक रेक्टेंगल ड्रॉ करने वाले हैं लाइक दिस. इस तरह से हम लोग इसको ट्रायंगल को इस तरह से हम काट लेंगे। नाउ अब हम इसके ऊपर हमारे नाउ अब हम इसके ऊपर हमारे रियल फ्लावर्स अटैच करने वाले हैं। रियल फ्लावर्स ही अटैच कर पाएंगे इसके ऊपर, जो आपके फेस्टिवल लुक को बहुत अच्छा दिखा, बहुत अच्छा दिखते हैं फेस्टिवल लुक के अंदर, ये फेस्टिवल्स के अंदर हमारे। और मैं इसके नीचे अब हमारे कुछ अशोक की जो लीव्स होती हैं प्लांट की, वो मैं अटैच करने वाली हूँ लाइक दिस। मैं इसके नीचे वो भी ग्लू गन से ही अटैच करने वाली हूँ। मैं आप चाहें तो स्टेपल भी कर सकते हैं, what ever you feel comfortable. मैं इसके नीचे हम लोग अब अटैच कर रही हूँ ये लीव्स।
Now मैं एक फ्लावर इस तरह से यहाँ पे अटैच करने वाली हूँ, थोड़ा इसको और बड़ा करने के लिए। नाउ दोनों तरफ में इस तरह से फ्लावर लगा दूंगी मैं अपने, और एक और नीचे लीफ को इस तरह से मैं अटैच कर रही हूँ। वाव, एक चीज़ का ज़रूर ध्यान रखिएगा, साइड वाली लीव्स अगर गिरने लगे तो पीछे से डुअल टेप से सपोर्ट से आप इसको चिपका दीजिएगा, तो बहुत ज़्यादा खूबसूरत दिखेगा, वो स्टडी भी रहेगा। अब मैं बढ़ती हूँ हमारे फिफ्थ DIY की तरफ, जो कि हमारा लास्ट DIY है। उसके लिए हमें पहले स्टैंड बनाना पड़ेगा। मेरे पास इस तरह से मिट्टी कुछ पड़े हैं स्टैंड्स, मैं इसके ऊपर इसको रखने वाली हूँ। नाउ मैं अपना एक कोई घड़ा है जो डेकोरेटिव घड़ा है उसको रख रही हूँ इसके ऊपर। नाउ हमारे पास सबके पास इस तरह की गार्लैंड होती है, जो पुरानी गार्लैंड इस तरह से मिलती थी, उसको मैं यूज़ करने वाली हूँ। किस तरह से इस गार्लैंड से हम लोग किस तरह से रंगोली बनाने वाले हैं वो आपको बताती हूँ। इस तरह से हम गार्लैंड को इसके अंदर डाल के कोई भी शेप, आप जिस शेप का चाहें आप उसको शेप दे सकते हैं और बना सकते हैं। Right now, now second one I am putting, मैं एटलीस्ट यहाँ पे 4 से 5 garland यूज़ करने वाली हूँ। नाउ हमने सेकेंड थर्ड इस तरह से हम लोग हमने चारों गार्लैंड्स लगा दी हैं। और हम इसमें ग्रीनी टच देने के लिए मैंने इनको काटा है कैंची से, और आप इस तरह से कैंची से काट के आप किसी भी ग्रीन कलर टच दे सकते हैं और आपको बहुत अच्छा। नाउ इस स्पेस में हम लोग ये ग्रीन लीफ जो काटी थी वो फिल कर देते हैं, बहुत अच्छा लुक देगा ये। बाकी लीव्स को हम साइड में इस तरह से सराउंडिंग decoration इसकी करेंगे साइड में सब जगह। फाइनल रिवील टाइम, तो हमारा फाइनल artificial garland के साथ रंगोली इस तरह से बन सकती है। तो thank you for watching, please subscribe my channel.